आज किस वीडियो में हम बात करेंगे गूड की इंडस्ट्री के बारे में, जैसे ही सरदियों का मौसम आता है, गन्य का सीजन आता है, वैसे ही गौँ में छोड़ी छोटी गन्य की इंडस्ट्री काईम होती है, आज हम आपको दिखाएंगे गूड को बनाने के लिए कौन- प्रसेस से गुजर कर हमारे लिए गुड़ त्यार होता है गाउं में गुड़ की इंड़स्ट्री कैसी होती है झाल मेंस现在 से घड़स्टette आफाल याद इंड़स्ट आस पाल है जमीन तो गन्ना काट के लिए दा फैरोफ दी सफाई करी दिये अच्छा सफाई कार के आए वेलना ही दे वेच्छोग पाह के ग्रास निका रहीता है अधी बाई साथ हो रहो काट के आठ पाल्टी आई वेच्छ पाई रिया नो पंदा पंदा किलो दियो ते फेर नो आग बाड़ी दिये के आग बाड़ के जड़ो पैरा उबाड़ा हुंदा है माला हुंदी ये उस मेल नो ऐस तरह है लाके सैट दे पादे दिये ताके गोड़ जड़ा खराब नहुए उस तुबार दो गंटे लगदें पक्कन ते पाक के गोड़तियार हो जन्दा है है गोड़ दिंगा फेसिंगा बना रहा है है साधियां फेसिंगा नो सब्दा गोड़े कुछ लोग शुपेश अलाके देविज मेवे मुवे भी पवाल इंदे नो खाने बास्ते जड़ अच्छा बास्त इस्तुमाल करना गोड़ो वे साथ देख लीक है ऐसारो एक गन्ना जड़ो सफाई करी दिया है पच्छी लंदी पत्री एसा डिजायां नहीं जान दिया आगदी जगह ते इस तरह खिलार के सुकाई दा डॉपते फेर जड़ो सोग जान दिया नो कट्या करके डेर लाई देनू जड़ी जरूरत हो व यह वैसे बोत अच्छा है चीन्नी की निश्बत यह काफी अच्छा है वैसे भी नेच्रल है और बानमी माशाला सामने साधा बानर रहा तो चांधान है प्लब करें घार वालों में जा जाथ बात प्लड़ों का तेस्ट पर चूह तो यह बहुत एजियों के लिए बोह खुद ही सेल करता है इस परसेस से उसको बहुत जादा फाइदा है जिससे उसके मनाफ़्े की रेश्यो भी बढ़ती है और वो कहीं न कहीं अच्छा प्राफिल ले सकता है तो हम सब को चाहिए कि अगर हम किसान है तो ऐसे ही हम अपनी छोटी छोटी इंडरस्टी काइम करें और अगर हम गाओं में रहते हैं या गाओं से गुजरते हैं तो ऐसे छोटे छोटे ठेलों से हमें गुड़ पर चेस करना चाहिए तो हमारी सिहत के लिए बहुत ही अच्छा है